नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 16 June 2020 और स्वागत है आपका Prelim Booster News Discussion में। सबसे पहले important article Malabar gliding frog के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? ये rare amphibian Malabar gliding frog हाल ही में देखा गया पुलाड़ केरला में। तो आर्टिकल छपा हिंदू में इस फ्रॉग के ऊपर। बेसिक जानकारी हम डिस्कस कर लेते हैं इस फ्रॉग के बारे में। साइंटिफिक नेम है रैकोफोरस मालाबारिकस। ये देखो वेस्टर्न घाट में रेन फॉरेस्ट का मूल निवासी है। फीचर्स की बात करें, बॉडी काफ़ी पतली होती है, जैसे आप स्क्रीन पे मौजूद इस तस्वीर में देख सकते हो। वेब्ड फिट, वेब्ड फिट का मतलब झल्लीदार फिट, मतलब पैरों की उंगलियों के बीच काफ़ी ज़्यादा स्किन होती है जो कि फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती है। इसके अलावा कैमोफ्लोज भी एक फीचर है इस मेंढक की बॉडी का। कैमोफ्लोज मतलब देखो, आपने देखा होगा काफ़ी सारे एनिमल्स अपने आसपास के इन्वायरमेंट में इतना ज़्यादा ढल जाते हैं, वही कलर अपना लेते हैं, उसी प्रकार की शेप अपना लेते हैं जैसा आसपास के इन्वायरमेंट में है, ताकि किसी शिकारी का शिकार होने से बच सकें। उन्हें पहचानना मुश्किल होता है, इतना ज़्यादा वो आसपास के इन्वायरमेंट में ढल जाते हैं। जैसे मेंढक देख रहे हो, दूर से देखोगे तो आपको पता नहीं लगेगा यहाँ पे कोई मेंढक मौजूद है, क्योंकि पत्तियों जैसा रंग अपना लिया गया है मेंढक के द्वारा। इस मेंढक में जो मेल्स होते हैं वो फीमेल्स के अपेक्षाकृत छोटे होते हैं। आईयूसीएन कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें, लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आता है ये मालाबार ग्लाइडिंग फ्रॉग। अभी फिलहाल पिछले कुछ समय से संख्या इस मेंढक की कम हो रही है और इसके पीछे जो रीजंस रिस्पॉन्सिबल हैं वो इस प्रकार से हैं। डिफोरेस्टेशन यानी पेड़ों को काटा जा रहा है, क्लाइमेट चेंज, डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ और सबसे लास्ट में टॉक्सिक केमिकल्स। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल राजा प्रभा फेस्टिवल के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? प्रधानमंत्री ने उड़ीसा के लोगों को बधाई दी इस फेस्टिवल के स्टार्ट होने पर। ये फेस्टिवल देखो उड़ीसा में सेलिब्रेट किया जाता है, काफ़ी यूनिक फेस्टिवल है। मानसून सीजन के स्टार्ट होने पर यह फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है उड़ीसा में। मान्यता ये है कि मदर अर्थ मेंस्ट्रुएशन के फेज से गुजरती है इस फेस्टिवल के दौरान। और ज़्यादा जानकारी डिस्कस करें, मदर अर्थ को रिस्पेक्ट पे करने के लिए इस फेस्टिवल के दौरान एग्रीकल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज़ को सस्पेंड कर दिया जाता है तीन दिनों के लिए। तीन दिनों तक ये फेस्टिवल चलता है। माना यह जाता है मदर अर्थ मेंस्ट्रुएशन के फेज से गुजरती है इस फेस्टिवल के दौरान, इसलिए एग्रीकल्चर रिलेटेड काम को रोक दिया जाता है।
इस फेस्टिवल में देखो वुमनहुड को सेलिब्रेट किया जाता है। फोकस यंग वुमन पर होता है। यंग वुमन जो है वो नए कपड़े पहनती हैं, अल्ता अप्लाई करती हैं। अल्ता एक प्रकार की डाई होती है जो महिलाएं अपने पैरों में लगाती हैं। फोक सॉन्ग्स को गाया जाता है और डेकोरेटेड जो झूला होता है उसको भी झूला जाता है। कब ये सेलिब्रेट किया जाता है? देखो असरा मंथ का पहला जो दिन होता है वो होता है राजा संक्रांति। इस राजा संक्रांति के एक दिन पहले जो कि होता है पहली राजा, इस दिन से ये फेस्टिवल स्टार्ट होता है। संक्रांति वाले दिन भी चलता है और संक्रांति के एक दिन बाद भी चलता है, जिसे कहा जाता है बुधा या फिर बसी राजा। समझ गए? पहली राजा को स्टार्ट होता है, उसके बाद संक्रांति का दिन आता है, संक्रांति के दिन बाद जो दिन होता है उसे कहता है बसी राजा। तो ये तीन दिन ये फेस्टिवल चलता है। चलते हैं आगे। Next article Sharavathi monkey park के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? कर्नाटक की सरकार ने फैसला लिया है शिवामोगा डिस्ट्रिक्ट में एक स्पेशल मंकी पार्क इस्टेब्लिश किया जाएगा, जो कि कर्नाटक का पहला मंकी पार्क होगा। क्यों? देखो इस पर्टिकुलर रीजन में किसान काफ़ी ज़्यादा शिकायत करते हैं कि बंदर जो हैं वो हमारी फसलों को बर्बाद करते हैं। इस प्रकार की शिकायतें कुछ समय पहले हिमाचल प्रदेश में भी आई थी, तो wild life protection act schedule five के अंतर्गत मंकी को वर्मिन डिक्लेयर कर दिया गया था। हिमाचल प्रदेश में मंकी को मारना, स्टेरिलाइजेशन, ये सब अलाउ हो गया था, बट इससे भी जो समस्या थी वो ख़त्म नहीं हुई। तो अब कर्नाटक की सरकार ने मंकी पार्क इस्टाब्लिश करने का निर्णय लिया है। ये इस्टाब्लिश किया जाएगा शिवामोगा डिस्ट्रिक्ट में होसानगारा तालुक में जो नागावल्ली फॉरेस्ट है वहां पर। देखो और ज़्यादा डिटेल से बात करें, शरावती बैकवाटर रीजन में कुछ ऐसे आइलैंड्स हैं जहां पर कोई नहीं रहता, उन्हीं आइलैंड्स पर ये नागावल्ली फॉरेस्ट हैं। वहीं पर हंड्रेड एकड़ में ये शरावती मंकी पार्क इस्टाब्लिश किया जाएगा। तो इन फॉरेस्ट में फ्रूट वाले ट्रीज होंगे, वाटर रिसोर्सेज होंगे, सोलर फेंसिंग होगी, ताकि बंदर जो हैं इस मंकी पार्क से बाहर ना आए। ये हमने बात की शरावती मंकी पार्क की। चलते हैं आगे। Next article naval liaison at R M I F C and E M A S O H के बारे में है। इन सभी टर्म्स का मतलब हम जानेंगे। देखो लाइजोन का मतलब होता है कम्युनिकेशन बिटवीन टू या फिर मोर देन टू पर्सन्स या फिर ग्रुप्स।
पहले बात करते हैं R M I F C की। इसका पूरा नाम है regional maritime information fusion centre. ये देखो फंक्शन करता है इंडियन ओशन कमीशन के अधीन। कहाँ पर है? मडगास्कर में है। ये मडगास्कर है। काम क्या है इस regional maritime information fusion centre का? काम देखो ये है, इस रीजन में जो मैरीटाइम एक्टिविटीज होती हैं उनको मॉनिटर करना, इसके अलावा मैरीटाइम डोमेन की अवेयरनेस को इकट्ठा करना और जो भी इंफॉर्मेशन जनरेट होती है उसे रेलेवेंट स्टेक होल्डर्स के साथ, लाइक माइंडेड कंट्रीज के साथ या फिर ऑर्गेनाइजेशंस के साथ शेयर करना। ये काम है regional maritime information fusion centre का। इसके बाद अब हम बात करें E M A S O H के बारे में। इसका पूरा नाम है European maritime surveillance initiative in the strait of Hormuz. इसमें Belgium, Denmark, Netherland, French officers ये सब शामिल हैं। ये कहाँ पर है? अबू धाबी में जो फ्रेंच नेवल बेस है वहाँ पर सिचुएटेड है ये E M A S O H. इसका भी काम यही है, पर्शियन गल्फ में और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज के आसपास एरिया में मैरीटाइम एक्टिविटीज़ को मॉनिटर करना और ये इंश्योर करना कि यहाँ पे फ्रीडम ऑफ नेविगेशन कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। तो हमने इन दो फ्यूजन सेंटर्स के बारे में बात की। अब देखो एक इंडिया का भी फ्यूजन सेंटर है, वो गुरुग्राम में है। हमारे फ्यूजन सेंटर का नाम है information fusion centre for Indian ocean region. हमारा ये जो फ्यूजन सेंटर है ये इंडियन ओशन में मैरीटाइम एक्टिविटीज़ को मॉनिटर करता है, मैरीटाइम डोमेन की अवेयरनेस को जनरेट करता है। तो अभी तक हमने तीन इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर की बात कर ली, एक regional maritime information fusion centre, एक European maritime surveillance initiative in the strait of Hormuz और तीसरा हमारे वाला I F C I O R, ये गुरुग्राम में है। अब होगा क्या, हमारे जो नेवल ऑफिसर्स हैं वो इन दोनों फ्यूजन सेंटर्स में भी कुछ समय के लिए पोस्टेड रहेंगे। फायदा क्या होगा? फायदा देखो ये होगा, इन दोनों फ्यूजन सेंटर से भी हमें इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी और वो इंफॉर्मेशन हम इकट्ठा कर लेंगे हमारे वाले गुरुग्राम वाले इंफॉर्मेशन सेंटर पर, तो हम और बेहतर ढंग से इंडियन ओशन को मॉनिटर कर सकेंगे। ये मकसद है इस पूरी न्यूज़ का। मतलब जिस हिसाब से ये नेवल लाइजन जो ऑफिसर्स हैं जिनको पोस्ट किया जाएगा इन दोनों फ्यूजन सेंटर्स पर। बीच में एक टर्म आई थी इंडियन ओशन कमीशन, जिसके अंतर्गत ये फ्यूजन सेंटर है regional maritime information fusion centre. तो इस ओशन कमीशन की भी हम बात कर लेते हैं, इंडियन ओशन कमीशन की, इस पे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है इंडियन ओशन कमीशन, जिसको इस्टेब्लिश किया गया था उन्नीस सौ बयासी में। कहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है? मॉरिशस में है इसका सेक्रेटरिएट, और इसको इस्टेब्लिश किया गया था पोर्ट लुइस मॉरिशस में। फॉर्म में आया ये उन्नीस सौ चौरासी में, सेशल्स में विक्टोरिया एग्रीमेंट हुआ था, उसके बाद ये फॉर्म में आया था। मेंबर स्टेट्स की बात करें, कोमरस, मेडगास्कर, मॉरिशस, रीयूनियन जो कि फ्रांस की एक ओवरसीज टेरिटरी है, और सबसे लास्ट में सेचल्स। ऑब्जर्वर स्टेट्स की बात करें, China, Malta, European Union, International Organisation of la Francophonie और सबसे लास्ट में इंडिया। इंडिया हाल ही में इस कमीशन का ऑब्जर्वर स्टेट बना था, हमने तब भी इस कमीशन के बारे में डिस्कस किया था। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल एमोबाइसिस के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? जेएनयू के रिसर्चर्स ने नई ड्रग मॉलिक्यूल्स को डेवलप किया है उस प्रोटोजोआ का काउंटर करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है एमोबाइसिस के लिए, जिसकी वजह से एमोबाइसिस होता है। हम बात करें एमोबाइसिस के बारे में, ये देखो एक पैरासाइटिक इन्फेक्शन है, कौन से प्रोटोजोआ के कारण होता है, जिसका नाम है एमीबा एंटामीबा हिस्टोलिटिका। आप यहां पर देखिए, ये प्रोटोजोआ का नाम है जिसकी वजह से एमोबाइसिस होता है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार एंटामोइबा हिस्टोलिटिका, ये देखो थर्ड लीडिंग काज है मोर्टेलिटी का पैरासाइटिक डिजीज में। कहने का मतलब ये है, जिन पैरासाइटिक डिजीज की वजह से ह्यूमंस की डेथ होती है उनमें से ये जो डिजीज है एमोबाइसिस, ये तीसरे नंबर पे आता है। मतलब इस पैरासाइटिक डिजीज के कारण तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा डेथ्स होती हैं, अगर स्पेसिफिकली हम बात करें पैरासाइटिक डिजीज की। और इंफॉर्मेशन डिस्कस करें, ये जो प्रोटोजोआ है ये अनॉर्बिक है, इस वजह से ऑक्सीजन की हाई कॉन्सेंट्रेशन में ये प्रोटोजोआ सर्वाइव नहीं कर पाता। तो जब इन्फेक्शन होता है बॉडी में, बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन आ जाती है बॉडी में, इस वजह से ये जो ऑर्गेनिज्म है ये बड़ी संख्या में सिस्टीन को जनरेट करता है ताकि ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को काउंटर किया जा सके। समझ गए? मतलब ये जो प्रोटोजोआ है ये देखो एनॉर्बिक है, ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा हो तो ये सर्वाइव नहीं कर पाता। तो जब इन्फेक्शन होता है बॉडी में एकदम से ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाती है तो ये ऑर्गेनिज्म सिस्टीन को जनरेट करता है ताकि एकदम से ऑक्सीजन की मात्रा जो बॉडी में बढ़ गई है उसका सामना किया जा सके। कैसे ये डिजीज स्प्रेड होता है?
पीने का पानी अगर कंटामिनेटेड हो या फिर फ्रूट्स सही ढंग से धुले हुए ना हो या फिर फ्रूट्स को ऐसे पानी से धोया गया हो जो पहले से ही कंटामिनेटेड हो, इस प्रकार से ये जो डिजीज़ है वो फैल जाता है। सिम्टम्स की बात करें, पेट में दर्द होता है, स्टूल में ब्लड आता है, डायरिया, पूरी बॉडी में थकावट, फीवर, भूख कम लगना, वेट लॉस, ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। ट्रीटमेंट की बात करें, सेल्फ केयर से और एंटीपैरासिटिक्स से इस इन्फेक्शन का इलाज होता है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल आरोग्य पथ के बारे में है। ये क्या है? ये देखो एक पोर्टल है, वेबसाइट है जो कि डेवलप की गई है सी एस I R के द्वारा। इस वेबसाइट पे ना हमारे देश में जो क्रिटिकल हेल्थ केयर सप्लाईज हैं उनके बारे में जानकारी होगी, जैसे मेडिकल इक्विपमेंट्स, ड्रग्स या फिर पीपीई किट्स, मास्क, इन सब की अवेलेबिलिटी के बारे में जानकारी होगी इस वेबसाइट पर जिसका नाम है आरोग्य पथ। अभी क्या है, कोविड नाइन्टीन की महामारी के कारण कुछ जगहों पर क्रिटिकल हेल्थ सप्लाईज की कमी हो जाती है, तो इस वेबसाइट पर जाके देखा जा सकता है कि कहाँ पे कितनी अवेलेबल हैं ये क्रिटिकल मेडिकल सप्लाईज, और फिर आसानी से सोर्स की जा सकती है, खरीदी जा सकती है, प्रोक्योर की जा सकती है। समझ गए? मतलब एक जगह पे क्रिटिकल मेडिकल सप्लाईज के बारे में जानकारी होगी तो देश के किसी हिस्से में कमी होने पर जानकारी आसानी से प्राप्त की जा सकेगी कि कहाँ से खरीदी जा सकती है, प्रोक्योर की जा सकती है पीपी किट्स या फिर दूसरी मेडिकल सप्लाईज। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। लास्ट में रिवाइज कर लेते हैं आज हमने जो डिस्कस किया। ये पांच स्टेटमेंट्स हैं, इन पांचों स्टेटमेंट्स को आप ध्यान से देख लीजिए। पहली स्टेटमेंट मालाबार ग्लाइडिंग फ्रॉग के बारे में है। ये वेस्टर्न घाट के रेन फॉरेस्ट के मूल निवासी हैं, आयुसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं। गलत, ये लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आते हैं। राजा परबा फेस्टिवल वेस्ट बंगाल का है? नहीं, उड़ीसा का है। Regional maritime information fusion centre, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ये fusion centre Indian Ocean Commission के अधीन काम करता है। मकसद है मैरीटाइम एक्टिविटीज़ को मॉनिटर करना। नेक्स्ट, एमोबाइसिस, ये प्रोटोजोआ डिजीज है, बिल्कुल सही। लास्ट, आरोग्य पथ, ये इंटीग्रेटेड पब्लिक प्लेटफॉर्म है जो कि सिंगल पॉइंट अवेलेबिलिटी बताता है क्रिटिकल मेडिकल सप्लाईज की, बिल्कुल ठीक। तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.